मेश राशी, धन लाब के योग फिलहाल आपके लिए बने हुए हैं धन की प्राप्ती होगी पारिवारिक समस्याएं आपकी हल होंगी और इस समय आपके संतान पक्ष की उन्नती होगी भगवान कृष्ण को मेवे का यानि ड्राइ फ्रूट्स का अगर आप भोग लगाएं तो बहुत अच्छा होगा शुभरंग होगा सफेद और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है असी प्रतिशत बहुत अच्छा भाग्य आपके साथ बना हुआ है व्रिशव राशी करियर की बाधाएं समाप्त होंगी नए काम की शुरुवात इस समय हो सकती है अपने महत्वपूर्ण काम फिलहाल आप निप्टा ले भगवान कृष्ण को अगर माखन का भोग लगाएं तो आपका दिन और भी जादा बेहतर होगा शुबरंग होगा हरा और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है 90 प्रतिशत सबसे ज़्यादा भाग्य आपके साथ बना हुआ है मिथुन राशी स्वास्त का बहुत ध्यान रखें बेवज़ा के विवादों से बचाव करें और रिष्टों में सावधानी बनाए रखेंगे भगवान कृष्ण को अगर तुलसी दल अरपित कर दें तो आपके दिन के मुश्किलें बहुत हद तक कम हो जाएंगी शुबरंग होगा क्रीम और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है 60 प्रतिशत मेहनत ज्यादा होगी भाग्य थोड़ा कम रहेगा करकराशी, धन लाब के अच्छे योग आपके लिए बने हुए है मानसिक चिन्ताएं आपकी समाप्त होंगी किसी अतिथी का इस समय आग्मन हो सकता है भगवान कृष्ण को अगर आप खीर का भोग लगाएं तो आपका दिन और भी जादा बेहतर होगा शुबरंग होगा लाल और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है सत्तर प्रतिशक मध्यम भाग्य आपके साथ बना हुआ है सिंग राशी करियर में सफलता के योग है रुका हुआ धन आपको प्राप्त होगा काम की रुकावट आपके दूर होगी भगवान कृष्ण को मेवे का यानी ड्राइफ रूट्स का भोग लगाएं तो बहुत शुब होगा शुबरंग होगा हरा और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है असी प्रतिशत बहुत अच्छा भाग्य आपके साथ बना हुआ है कन्याराशी स्वास्ट में सुधार होगा पारिवारिक चिन्ताएं समाप्त होंगी नए काम की शुरुवात हो सकती है भगवान कृष्ण को तुलसी दल अर्पित करें तो आपका दिन और भी ज़्यादा बेहतर होगा शुबरंग होगा सफेद और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है 75 प्रतिशत उत्तम भाग्य आपके साथ बना हुआ है तुलाराशी स्वास्थ का बहुत ध्यान रखें सेहत में लापरवाही ना करें आफिस में शांती बनाए रखें और वाहन सावधानी से चलाएंगे भगवान कृष्ण को अगर मिस्री अर्पित कर दें तो आपके दिन के मुश्किलें बहुत हद तक कम हो जाएंगे शुबरंग होगा नारंगी और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है साथ प्रतिशत मेहनत ज्यादा होगी भाग्य थोड़ा कम होगा व्रिश्यक राशी करियर की बाधाएं दूर होंगी धन प्राप्ती के योग बन रहे हैं संपत्ति का लाभ इस समय आपको हो सकता है भगवान कृष्ण को माखन का भोग लगाएं आपका दिन और भी ज्यादा बेहतर होगा शुबरंग होगा पीला और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है सत्तर प्रतिशत मध्यम भाग्य आपके साथ बना हुआ है धनूराशी काफी सारी दोड़ भाग बनी रहेगी करियर में सफलता होगी और लाब मिलेगा इस समय अपने योजनाओं को और अपने काम को गोपनी रखें भगवान कृष्ण को अगर आप पीला फूल अर्पित कर दें तो आपका दिन और भी जादा बेहतर होगा शुबरंग होगा नीला और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है 65 प्रतिशत जितनी मेहनत करेंगे उतना ही आपको लाब होगा मकर राशी स्वास्थ की स्थिती में आपके सुधार होता फिलहाल दिख रहा है संपत्ति का लाब आपको हो सकता है कर्ज की समस्या से आपको छुटकारा मिलेगा भगवान कृष्ण को मेवे का भोग लगाएं तो आपका दिन और भी जादा बेहतर होगा शुबरंग होगा फिरोजी और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है 75 प्रतिशत उत्तम भाग्य आपके साथ बना हुआ है कुम्बराशी काम के बोज से आपको परिशानी होगी स्वास्थ पर अभी भी आपको ध्यान बनाए रखना है बड़ों की सलाह मान करके चलेंगे तो आपको लाब होगा भगवान कृष्ण को अगर चंदन अर्पित कर दें तो दिन की मुश्किलें बहुत हद तक हल हो जाएंगे शुबरंग होगा पीला और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है साथ प्रतिशत मेहनत ज्यादा होगी भाग्य थोड़ा कम रहेगा मीन राशी किसी यात्रा पर जाने के योग बन रहे हैं करियर में आपको धन का लाब होगा संतान पक्ष की उन्नती होगी भगवान कृष्ण को अगर आप मिसरी अर्पित कर दें तो आपका दिन और भी जादा बेहतर होगा शुबरंग होगा लाल और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है सत्तर प्रतिशत मध्यम भाग्य आपके साथ बना हुआ है